हेलो इंजीनियर्स, तो आज मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाला हूँ बहुत ही कंफ्यूजिंग टॉपिक होता है हमारे पास theodolite. Theodolite के बारे में आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले हम लोग जानेंगे theodolite होता क्यों है और theodolite की ज़रूरत क्यों पड़ी। जब हमारे पास ऑलरेडी कंपास था एंगल मेजर करने के लिए, तो फिर हमको क्या ऐसी ज़रूरत आन पड़ी कि हमको theodolite को डिस्कवर करना पड़ा, theodolite को इस्टेब्लिश करना पड़ा। तो ये बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं जिनका राज हमको नहीं पता होता, ये सारे आज की वीडियो में खुलने वाले हैं। और जो एक्सिस में आप लोगों को कंफ्यूजन होता है स्पेशली कि लाइन ऑफ साइट क्या होता है, लाइन ऑफ कॉलिमेशन क्या होता है, टर्नोइन एक्सिस कौन सी होती है, हॉरिजॉन्टल एक्सिस, वर्टिकल एक्सिस, सारी आज आप लोग को क्लियर हो जाएंगी। आज के बाद कोई भी डाउट आप लोग को जो है नहीं रहने वाला है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करेंगे वीडियो को, आप लोग को अच्छा लगेगा डेफिनेटली, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं। मैंने बहुत मेहनत की इस वीडियो को प्रिपेयर करने में और आप लोग को पढ़ के जो है वाकई मज़ा आने वाला है। चलिए देख लेते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आप लोगों के पास कुछ इस तरीके का एक इंस्ट्रूमेंट होता है जो theodolite आप लोगों को देखने में लगता है। लेकिन हम theodolite के पार्ट्स को पढ़ने से पहले कि कौन सा क्या पार्ट्स होता है theodolite का, उसको पढ़ने से पहले मैं आप लोगों को थोड़ा सा बेसिक आप लोगों को बताना चाहूँगा कि theodolite की ज़रूरत क्यों पड़ी, ठीक है। देखो यहाँ पे हम लोग चलते हैं, theodolite होता क्या आज की क्लास में हम लोग जानेंगे theodolite के क्लासिफिकेशन के बारे में, इसकी डिटेलिंग के बारे में, कुछ डेफिनेशंस जो इंपॉर्टेंट होती हैं उन सब के बारे में हम लोग जानने वाले हैं। यहाँ पे हम लोग बात करें सबसे पहले कि सर theodolite की जरूरत क्यों आन पड़ी, क्या जरूरत थी जब कंपास हमारे पास था ऑलरेडी, तो theodolite हमको क्यों चाहिए था। तो देखो, अगर हम लोग बात करें, अगर हमको कंपास से कोई भी एंगल मेजर करना होता था तो ये हमारे पास नॉर्थ होता था, ये साउथ, ये ईस्ट और ये हमारे पास क्या होता था, वेस्ट। तो अगर सर मेरे को कोई भी एंगल मेजर करना है कंपास की हेल्प से, तो मुझे क्या करना होता था, सपोज ये मेरे पास अगर कोई सर्वे लाइन है, कलर चेंज कर लेते हैं, अगर सपोज ये मेरे पास क्या है, कोई सर्वे लाइन है और इसका मेरे को ये एंगल मेजर करना है थीटा कितना होगा, तो इसके लिए क्या है कि मैं कंपास की हेल्प से मेजर कर सकता था इजीली। लेकिन यहाँ पे कंडीशन क्या थी, यहाँ पे शर्त ये थी मेरे पास कि जब मैं एंगल मेजर करता था तो मेरे पास एक रेफरेंस एक्सिस होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए, एक रेफरेंस एक्सिस होनी चाहिए। या तो नॉर्थ से मैं एंगल को मेजर कर रहा था या मैं कहाँ से मेजर कर रहा था, साउथ से मेजर कर रहा था। तो वहाँ पे एक लिमिटेशंस हमारी आ जाती है कंपास की। और कंपास की लिमिटेशंस क्या होती है कि सर अगर आपको एंगल मेजर करना है, कहीं पे भी आप एंगल मेजर करने जा रहे हो, तो सबसे पहले आप वहाँ पे क्या करोगे, रेफरेंस एक्सिस को फाइंड करोगे। अब वो रेफरेंस एक्सिस आपकी क्या हो सकती है, नॉर्थ भी हो सकती है, वो रेफरेंस एक्सिस आपकी साउथ भी हो सकती है। अब ये हमको हर जगह करना पड़ता था। आप कहीं पे भी एंगल को मेजर करने गए तो सबसे पहले उस लोकेशन पर, उस टोपोग्राफी पे जाने के बाद हमको चेक करना होता था कि वहाँ का नॉर्थ क्या है, वहाँ का साउथ क्या है, वहाँ का ईस्ट क्या है, वहाँ का वेस्ट क्या है, तब हमको एंगल को मेजर करना था, ठीक है। सपोज अगर मैं आप लोगों से बोलूँ कि आप इसको ऐसे भी समझ सकते हो, अगर मैं आपसे बोलूं कि सपोज ये आपका रूम है, ये क्या आपका रूम, या फिर आप इसको ऐसे समझो, आप इसको ऐसे समझो, मान लो कि मेरे ये दोनों हाथ हैं, अगर मैं आपसे कहूं कि इन दोनों के बीच का मुझे एंगल बताओ कितना होगा, ये एंगल मेजर करके बताओ कितना होगा, तो सबसे पहले आप लोग क्या करोगे, रेफरेंस एक्सिस देखोगे नॉर्थ साउथ, और तब आप लोग क्या करोगे, या तो होल सर्किल बियरिंग में या क्वाड्रेंटल बियरिंग में आप इनके एंगल मेजर करोगे, फिर दोनों का डिफरेंस निकालोगे, तब जाके आप एंगल बता पाओगे। लेकिन जो हमारे पास theodolite है इसकी हेल्प से हम डायरेक्टली जो है वो एंगल को मेजर कर सकते हैं। सपोज ये मेरे पास है, दो एक्सिस हैं, यहाँ पे हमने theodolite को फिक्स करा, तो हम इस एंगल को जो है वो डायरेक्टली अपना मेजर कर सकते हैं theodolite को। तो इससे क्या हो गया, हमारा रेफरेंस एक्सिस का जो लपड़ा था वो हमारा सब खत्म हो गया, अब हमें उसकी कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ने वाली। इसको आप ऐसे समझो कि ये जो आप लोग का theodolite है इसने आप लोग का क्या टाइम भी बचाया इसने, और जो आपका मनी था उसको भी आपका सेव किया, क्योंकि वन टाइम का इन्वेस्टमेंट है एक बार, और एक्यूरेसी वगैरह जो है आप लोग की वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। तो ये आप लोग का होता है theodolite, और ये कंपास को क्या कर देता है आप लोग का रिप्लेस कर देता है, ठीक है। तो theodolite से बनने वाले, जैसे कि बोला कुछ क्लासिक कुछ क्लासिफिकेशन हम देखेंगे इसका, कुछ हम लोग अपना कंस्ट्रक्शन के बारे में बात करेंगे, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसका कंस्ट्रक्शन, बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बहुत कन्फ्यूजन होता है। डेफिनेशन, जो इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है उन सब के बारे में भी हम लोग बात करने वाले हैं, ठीक है। तो हम लोग बात करें सबसे पहले theodolite की। theodolite है क्या? तो theodolite जो है आप लोग का, theodolite Theodolite एक ऐसी डिवाइस है जिसकी हेल्प से आप लोग हॉरिजॉन्टल एंगल को, हॉरिजॉन्टल एंगल को as well as vertical angle को, as well as vertical angle को आप लोग क्या कर सकते हो, मेजर कर सकते हो। यानी कि theodolite एक ऐसी डिवाइस है जिसकी हेल्प से हम हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों तरीके के एंगल को मेजर कर सकते हैं। अब सर ये हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल एंगल क्या है? हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल एंगल ऐसे समझो, जिस रूम में बैठ के आप लोग पढ़ाई कर रहे हो, अगर मैं उसमें कहूँ आप लोग ये दो दीवार हैं, ठीक है, ये आप लोग की क्या है, या ऐसे समझो ये आपके पास कुछ इस तरीके का एक रूम है, ठीक है, और ये रूम की एक जो है सामने वाली दीवार है जहाँ पे आप बैठ के पढ़ रहे हो उसके सामने वाली दीवार, या फिर आप ऐसे समझो यार सिंपल सा है, ठीक है, इस बोर्ड को लेते हैं, ये हमारे पास डिजिटल बोर्ड है। अगर मैं इससे कहूँ कि आपका इस पॉइंट का, इस एंड का और इस एंड का, इन दोनों के एंड के बीच का एंगल बताओ कितना होगा, इस तरीके से दोनों लाइनों को लो इस तरीके से और एंगल बताओ कितना होगा, तो आपका ये हो जाएगा हॉरिजॉन्टल एंगल। लेकिन अगर मैं कहूँ top to bottom, top to bottom के बीच का एंगल बताओ, ये पॉइंट जहाँ पे जाके मिलेंगे इनकी टेंजेंट लाइन जहाँ पे जाके मिल रही होंगी उनके बीच का एंगल बताओ, तो वो क्या हो जाएगा वर्टिकल एंगल। मतलब जो रूम है आपके रूम के दोनों कोनों के बीच का एंगल निकालोगे तो हॉरिजॉन्टल एंगल, और उसी रूम के टॉप टू बॉटम के बीच का एंगल निकालोगे तो वो क्या हो जाएगा हमारे पास वर्टिकल एंगल, ठीक है। तो ये हमारे पास होता है हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल एंगल। तो theodolite की सबसे खास बात क्या कि कोई भी अगर हमारा सर्वे है तो उस सर्वे के हम लोग horizontal angle, horizontal as well as vertical angle दोनों को हम लोग क्या कर सकते हैं, मेजर कर सकते हैं, ठीक है। अब हम बात करेंगे theodolite के क्लासिफिकेशन की कि theodolite को हम लोग क्लासीफाई कैसे करेंगे। उससे पहले मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ कि theodolite जो है उसके पार्ट्स क्या कौन कौन से हैं। तो देखो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे theodolite के पार्ट्स की। इसको बहुत अच्छे से समझ लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बेसिक तरीके से आप लोगों को बताने वाला हूँ theodolite के पार्ट कौन कौन से होते हैं। तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं नीचे से। नीचे से हम लोग स्टार्ट करते हैं, तो नीचे से जब हम लोग स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले जो हमारे पास theodolite होता है, इस theodolite को हम लोग लगाते हैं अपने ट्राईपोड पे। इस तरीके से ट्राईपोड पे लगाते हैं। तो theodolite का एक पोर्शन ऐसा होता है जो डायरेक्ट हमारा ट्राईपोड से क्या होता है, टच होता है। ट्राईपोड से क्या होता है, हम लोगों का टच होता है। तो टच जो होता है, सबसे नीचे वाला पोर्शन जो होता है, जो theodolite के जस्ट ऊपर रखा जाता है, उसको हम लोग बोलते हैं ट्राईवेट। क्या बोलते हैं उसको? ट्राईवेट। इसको इसी इमेज में आप लोग क्लियरली समझ सकते हो। देखो यहाँ पे देखो, एक प्लेट ये है, उसके बीच में स्क्रू है, फिर उसके नीचे देखो एक प्लेट ये है वाइट वाली है या नहीं, नीचे वाली प्लेट। तो जो सबसे नीचे वाली प्लेट है ना, इसको बोलते हैं ट्राईवेट। क्या बोलते हैं इसको? ट्राईवेट। और ये जो ब्लैक कलर के नजर आ रहे हैं आपको, एक ये, एक ये और एक पीछे नजर आ रहा होगा, इसको हम लोग बोलते हैं फुट स्क्रू। क्या बोलते हैं हम लोग इसको? फुट स्क्रू, ठीक है। टोटल फुट स्क्रू हमारे पास कितने होते हैं, तो नंबर क्वेश्चन पूछा जाता है, तीन फुट स्क्रू हमारे पास होते हैं। इसके ऊपर एक और व्हाइट प्लेट है, इस व्हाइट प्लेट को बोलते हैं हम ट्राई ब्रेच। क्या बोलते हैं इसको? ट्राई ब्रेच। देखो यहाँ पे आप इसको देखो, ये हमारे पास क्या हो गया, ट्राईवेट हो गया। उसके बाद हमारे पास फुट स्क्रू हो गए, कितने हो गए सर? थ्री हो चुके हैं। और हमारे पास जो ट्राई ब्रेच है, इसके ऊपर वाली प्लेट जो होती है व्हाइट, उसको क्या बोलते हैं हम लोग? ट्राई ब्रेच बोलते हैं, ठीक है। अब जस्ट इसके और ऊपर चलते हैं हम लोग, अब और ऊपर चलते हैं हम लोग इसके, तो यहाँ तक आ गए हम लोग। नीचे से हमने ट्राई ब्रेच देख लिया, उसके बाद फुट स्क्रू, फिर ट्राई ब्रेच। अब उसके बाद देखो यहाँ पे आप लोगों को नजर आ रही होंगी ये प्लेट, ये प्लेट नजर आ रही होंगी। इस प्लेट को अगर आप ध्यान से नोटिस करोगे तो ये पाओगे आप, एक प्लेट इसके नीचे है, व्हाइट वाली प्लेट है, ये देखो ये व्हाइट वाली प्लेट है, और एक इसके ऊपर है ये आप लोग की ग्रीन वाली प्लेट है, है या नहीं? दो प्लेट है आप लोग के पास है। तो जो सबसे नीचे वाली प्लेट होती है इसको हम लोग बोलते हैं लोअर प्लेट, और इसके जो ऊपर वाली प्लेट होती है इसको हम लोग बोलते हैं अपर प्लेट। मतलब जो प्लेट ऊपर है उसको अपर, जो नीचे है वो लोअर प्लेट। ये बिल्कुल ऐसे होती हैं आप लोग के पास, जैसे कि सपोज ये मेरे पास एक नीचे वाला हाथ है और ये ऊपर वाला, तो ये नीचे वाला जो हाथ है उसको बोल देंगे लोअर प्लेट, और जो ऊपर वाला हाथ है इसको बोल देंगे हम लोग अपर प्लेट। बिल्कुल वैसे होता है। तो नीचे वाला जो है हमारे पास ये हो जाएगा लोअर और ये हो जाएगा हमारे पास अपर प्लेट, ठीक है। इतना I hope आप लोगों को जो है वो क्लियर हुआ होगा। इसके आगे, इसके आगे हम लोग चलते हैं, जो हमारे पास ये अपर प्लेट लगी हुई होती है ना, ये वाली जो अपर प्लेट है, इस अपर प्लेट पे ही हम लोगों का क्या है, एक लेबल ट्यूब लगा हुआ होता है। एक क्या होता है, लेबल ट्यूब लगा हुआ होता है यहाँ पे, इसको हम लोग बोलते हैं लेवल ट्यूब। लेवल ट्यूब आप लोगों ने ऑटो लेवल डम्पी लेवल में अच्छे से देखा होगा, कुछ इस तरीके का होता है। इसमें एक आप लोग का बबल होता है, ठीक है, और बाकी आप लोग का लिक्विड होता है। तो इस तरीके का जो होता है हमारे पास लेवल ट्यूब होता है, ये आपको ध्यान रखना। एक और चीज़, ये जो प्लेट होती है ना, इनको हॉरिजॉन्टल सर्किल या हॉरिजॉन्टल प्लेट भी हम लोग बोलते हैं। तो ये हॉरिजॉन्टल क्यों? क्योंकि इस तरीके से ये हमारा है, ये वर्टिकल है और ये हमारे पास हॉरिजॉन्टल है। तो ये देखो, प्लेट हॉरिजॉन्टली तो है इसकी वर्टिकल एक्सिस से, तो इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं अपना हॉरिजॉन्टल प्लेट इसको हम लोग बोलते हैं। क्लियर है। और यहाँ पे जो लगा हुआ होता है इसको क्या बोलते हैं हम लोग, लेवल ट्यूब। इसके ऊपर देखो ये जो हमारे पास theodolite है इसका एक फ्रेम बना हुआ है कुछ इस तरीके का, पूरी की स्ट्रक्चर बनी हुई है, यानी कि अपर प्लेट के ऊपर कुछ इस तरीके का एक फ्रेम रखा हुआ है। फ्रेम स्ट्रक्चर में हमने बहुत अच्छे से पढ़ रखा है फ्रेम, तो ये पूरा एक फ्रेम बना हुआ। अब ये फ्रेम को देखो जरा किसकी शेप का दिख रहा है, ए शेप का दिख रहा है, नहीं ए शेप का फ्रेम दिख रहा है, तो इसको हम लोग क्या बोल देते हैं अपना ए फ्रेम। क्या बोल देते हैं गाइस, इसको हम लोग अपना ए फ्रेम बोल देते हैं। क्लियर है। अब ए फ्रेम के ऊपर जैसे ही हम लोग चलते हैं तो ए फ्रेम के ऊपर नजर आता है हमको ये टेलीस्कोप। क्या लगा हुआ होता है हमारे पास, टेलीस्कोप। इस टेलीस्कोप की हेल्प से ही हम लोग क्या करते हैं अपना ऑब्जेक्ट को देखते हैं। तो जिस साइड से हम लोग देखते हैं उस साइड को हम लोग बोलते हैं आई पीस। क्या बोलते हैं उसको, आई पीस। और जिस साइड से हमारा ऑब्जेक्ट देखा जाता है उसको हम लोग बोलते हैं ऑब्जेक्ट पीस। उसको क्या बोलते हैं हम लोग, ऑब्जेक्ट पीस लेंस। ठीक है, तो इस साइड हमारा कोई ऑब्जेक्ट रखा होगा, इधर से हम देखेंगे और इधर से हम लोग देखेंगे ह्यूमन आई से, और इधर हमारा ऑब्जेक्ट होगा इस साइड, तो हम लोग इसको बोल देते हैं अपना टेलीस्कोप। ठीक है, इसके आगे हम लोग बात करें यहाँ पे तो हमारे पास आप लोगों को एक नजर आ रहा होगा इस तरीके का सर्किल, ये एक सर्किल नजर आ रहा होगा आप लोगों को। इस सर्किल को हम लोग बोलते हैं वर्टिकल सर्किल। ये कैसा सर्किल होता है, वर्टिकल, क्योंकि वर्टिकल प्लेन में बिल्कुल अगर इस तरीके से हमारी ये टेलीस्कोप है तो टेलीस्कोप है तो टेलीस्कोप इस तरीके से है, और ये हमारे पास जो सर्किल है पीछे है, तो इसके एक ऐसा हो गया हमारे पास एक वर्टिकल सर्किल जो है हमारे पास ये हो जाता है। ठीक है, अब यहाँ पे एक चीज आप ध्यान रखना, इस वर्टिकल सर्किल या तो इस ट्यूब के ऊपर जो हमारा टेलीस्कोप है इसके ऊपर हमारे पास क्या होता है, एक एयर बबल लगा हुआ होता है। क्या लगा हुआ होता है, एयर बबल। एयर बबल ये कुछ और नहीं होता बल्कि लेवल ट्यूब ही होती है एक तरीके की, जैसे ये वाली है तो ये हॉरिजॉन्टल लेवल ट्यूब होती है आप लोग की, और वैसे ही सेम क्या होती है इस टेलीस्कोप के ऊपर या फिर इस वर्टिकल सर्किल के ऊपर लगी हुई होती है। तो यहाँ इस डायग्राम में अगर आप बात करो तो इस डायग्राम में इस वर्टिकल सर्किल के ऊपर जो है ये हमारे पास एक ट्यूब लगी हुई है जिसको हम लोग क्या बोलने वाले हैं अपना एयर बबल। ध्यान से सुनना, इसको बोलेंगे लेवल ट्यूब, इसको बोलेंगे एयर बबल। देखो आपको इस वाले डायग्राम में देखने को मिलेगा प्रॉपर तरीके से। इसमें देखो ये टेलीस्कोप है हमारे पास, इस टेलीस्कोप के ऊपर लगी हुई है, तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, इसको हम लोग बोलेंगे अपना एयर बबल। क्या बोलेंगे इसको, एयर बबल। और ये वाली जो होगी जो हॉरिजॉन्टल वाली प्लेट पे होगी इसको हम लोग बोलेंगे अपना लेवल ट्यूब। क्या बोलेंगे इसको, लेवल ट्यूब। ठीक है, तो ये आप लोग को जो है इतना बिल्कुल क्लियर हो जाना चाहिए। इसके साथ ही हम लोग और बात करें तो देखो इसमें भी आप देख सकते हो सबसे नीचे आप लोग के पास ये प्लेट है जिसको हम ट्राइवेट बोलेंगे। उसके बाद आप लोग के पास ये तीन आप लोग के क्या फुट स्क्रू क्लियरली विजिबल हो रहे हैं, तीन फुट स्क्रू हैं। फिर उसके बाद आप लोग का एक और ऊपर वाला प्लेट आ जाता है जिसको हम लोग क्या बोल देते हैं अपना ट्राइबेज।
ठीक है, इस तरीके से आप लोग के पास होता है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, यहाँ पे भी मैंने आप लोग को दिखाने की कोशिश करी है। ये आप लोग के पास ट्राई वेट हो गया, फुट स्क्रू हो गए, ट्राई ब्रेच हो गया, ये आप लोग के पास अपर प्लेट हो गई, ये आप लोग के पास लोअर प्लेट हो गई, ये आप लोग के पास ए फ्रेम हो गया, ये आप लोग के पास टेलीस्कोप हो गई, ये आप लोग के पास वर्टिकल सर्किल हो गया। इन दोनों को हम लोग क्या बोलते हैं अपना हॉरिजॉन्टल सर्किल, क्या बोलते हैं इन दोनों को हम लोग अपना हॉरिजॉन्टल सर्किल भी हम लोग इसको बोलते हैं। ठीक है, तो I hope आप लोग को क्लियर हुआ होगा। यहाँ पे हमारे पास जो लगा हुआ होता है उसको हम बोलते हैं लेवल ट्यूब। ये वाला पोर्शन जो हमारे पास लगा हुआ होता है यहाँ पे, इसको हम लोग बोलते हैं अपना बबल ट्यूब। क्या बोलते हैं इसको हम लोग, बबल ट्यूब। ठीक है, तो लेवल ट्यूब, बबल ट्यूब क्या होता है ये I hope आप लोग को जो है वो क्लियर हुआ होगा। बाकी के पार्ट्स के बारे में मैं आप लोग को इसमें डिस्कस करूंगा, आप उसकी टेंशन मत लो, मुझे पता भी कुछ पार्ट्स रह गए, लेकिन जैसे जैसे ज़रूरत पड़ेगी वैसे वैसे मैं सारे आप लोग के साथ जो है वो डिस्कस करता जाऊंगा, क्योंकि मुझे कंफ्यूज नहीं करना है, मुझे चीज़ों को सिंपल करना है ना कि हार्ड। ठीक है, तो इस चीज़ का आप लोग को जो है वो ध्यान रखना है। तो इतना I hope आप लोग को क्लियर हुआ होगा। अब देखो, ये जो हमारे पास टेलीस्कोप है, ये जो हमारे पास टेलीस्कोप है, ये टेलीस्कोप आप लोगों को नजर आ रही होगी। इस टेलीस्कोप के बेस पे इस theodolite को हम लोग क्लासीफाई करते हैं। तो सबसे पहला आता है क्लासिफिकेशन ऑफ theodolite. तो क्लासिफिकेशन की बात करें ना सर हम लोग, तो दो तरीके से हम लोग क्लासीफाई कर सकते हैं। एक होता है हमारे पास ट्रांजिट theodolite, एक होता है हमारे पास नॉन ट्रांजिट theodolite. मतलब अगर सर हमारे पास ये टेलीस्कोप है, ये हमारे पास टेलीस्कोप है, और ये टेलीस्कोप है, अगर मान लो ये ऑब्जेक्ट पीस लेंस है और ये आई पीस लेंस है, अगर मैं इस टेलीस्कोप को पूरा 180 डिग्री रोटेट कर सकता हूँ, ध्यान से देखना, 180 डिग्री क्या कर सकता हूँ, रोटेट कर सकता हूँ। तो 180 डिग्री अगर रोटेट कर सकता हूँ तो इसको मैं क्या बोलूँगा अपना ट्रांजिट theodolite. और अगर मैं इसको पूरा 180 डिग्री रोटेट नहीं कर पा रहा, 180 डिग्री रोटेट बस थोड़ा बहुत ही रोटेट कर पा रहा हूँ, लेकिन 90 तक जा रहा हूँ लेकिन 180 नहीं कर पा रहा, तो उसको मैं क्या बोलूँगा अपना नॉन ट्रांजिट theodolite. तो यहाँ पे आप लोग को देखने को मिल जाएगा, देखो, these are the theodolite which can be reversed by revolving the telescope in vertical plane about 180 degree. Vertical plane में हम लोग इनको 180 डिग्री क्या कर सकते हैं, रिवॉल्व कर सकते हैं। अब ये सर वर्टिकल प्लेन क्या है, इसको समझो। ये जो ऐसे वाला प्लेन है, जैसे आपके घर की दीवार खड़ी हुई है तो ये आपके वर्टिकल प्लेन है, और जो आपके घर का फ्लोर है वो आपका कैसा है, हॉरिजॉन्टल प्लेन है। तो यहाँ पे देखो जरा, ये आप लोग की जो टेलीस्कोप थी ये जो रोटेट कर रही थी, कौन से प्लेन में रोटेट कर रही थी, ये रोटेट कर रही थी आपकी वर्टिकल प्लेन में, ऐसे वर्टिकल प्लेन में रोटेट कर रही थी। तो ये हमारे पास हो गया वर्टिकल प्लेन में अगर हमारा टेलीस्कोप रोटेट कर रहा है तो उसको हम लोग बोल देंगे अपना ट्रांजिट। ठीक है, किसके अबाउट कर रहा है अभी इसकी बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, अभी बस आप ये समझो कि वर्टिकल प्लेन में हमारा अगर ये रिवॉल्व कर जा रहा है तो उसको हम लोग बोल देंगे अपना ट्रांजिट theodolite. अगला आता है नॉन ट्रांजिट। नॉन ट्रांजिट जब ये सर रिवॉल्व ना करे, 180 डिग्री जो है ये रिवॉल्व ना करे, तो उसको हम लोग क्या बोल देते हैं अपना नॉन ट्रांजिट theodolite. ठीक है, नेक्स्ट, इसके बाद आता है हमारे पास एक और क्लासिफिकेशन होता है on the basis of accuracy. Accuracy के बेस पे हम और theodolite को अपना क्लासीफाई करते हैं, और वो भी हम दो तरीके से करते हैं। एक होता है हमारे पास वर्नियर theodolite और एक होता है हमारे पास ऑप्टिकल theodolite, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग बात करेंगे दोनों theodolite की। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं वर्नियर theodolite. वर्नियर theodolite क्या होता है? तो in this vernier are used for taking readings. जो हमारे पास वर्नियर theodolite होता है, इसमें रीडिंग्स लेने के लिए हमारे पास क्या लगा हुआ होता है सर? वर्नियर्स लगा हुआ होता है। क्या लगा हुआ होता है? वर्नियर। और वर्नियर क्या होता है? तो मैंने आप लोगों को सर्वे के जो स्टार्टिंग वाले लेक्चर्स थे हमारे, अगर आपको ध्यान हो तो उनमें मैंने आप लोगों को बहुत अच्छे से डिस्कस किया हुआ है। जो स्टार्टिंग वाले लेक्चर्स थे, डबल वर्नियर था, रेट्रोग्रेड वर्नियर था, डायरेक्ट वर्नियर था, वहाँ पे मैंने आप लोग को जो है वो डिस्कस किया हुआ है। तो ये हमारे पास क्या हो जाता है, अगर वर्नियर लगा हुआ है तो हमारे पास क्या हो जाएगा, वो वर्नियर theodolite हो जाएगा। और इसका लीस्ट काउंट कितना होता है हमारे पास, ट्वेंटी सेकेंड। अब सर ये लीस्ट काउंट क्या चीज़ है, लीस्ट काउंट कौन सी बला है, तो इसके बारे में बात करते हैं। तो देखो, अगर सपोज हमारे पास ये कोई भी स्केल है, ठीक है, अब इस स्केल पे क्या होंगी, कुछ ना कुछ रीडिंग्स होंगी, वन टू थ्री फोर फाइव। अब मान लो ये स्केल क्या हमारी 0.5 mm तक की जो डिस्टेंस है उसको एक्यूरेटली मेजर कर सकती है। तो अगर ये 0.5 mm तक की डिस्टेंस को एक्यूरेटली मेजर कर सकती है तो इस, इस स्केल का जो लीस्ट काउंट हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, 0.5 mm जो है वो इसका लीस्ट काउंट हो जाएगा, ठीक है। इतना क्लियर हुआ। ऐसे ही हमारे पास जो theodolite होता है, वर्नियर theodolite, ये जो मिनिमम तक रीडिंग ले सकता है वो कितनी ले सकता है, 20 सेकेंड तक। इसको आप ऐसे समझना, जो हमारे पास रीडिंग होती है एंगल जनरली डिग्री में मेजर करते हैं, एक डिग्री में होते हैं हमारे पास 60 मिनट और एक मिनट में होते हैं हमारे पास 60 सेकेंड। ये आप लोग ध्यान रखना, एंगल की अदर यूनिट होती है मिनट और सेकेंड। एक डैश लगा हुआ है इसका मतलब मिनट, डबल डैश लगा हुआ है इसका मतलब सेकेंड, ठीक है। अब देखो ये सर लीस्ट काउंट का मतलब कैसे समझ आता। सपोज कोई एक एंगल था, एक एंगल था वो हमने मेजर करा, वो एंगल था हमारे पास 12 डिग्री 30 मिनट, 12 डिग्री 30 मिनट। लेकिन हम इसको और एक्यूरेटली मेजर करना चाह रहे हैं तो हम लोग अपना लेके आएंगे वर्नियर theodolite. वर्नियर theodolite के इस एंगल को मेजर करेंगे तो ये क्या करेगा, इस एंगल की ही जो रीडिंग है और एक्यूरेटली मेजर करके दे देगा हमको, वो दे देगा 12 डिग्री 30 मिनट 20 सेकंड, मतलब और 20 सेकंड और डीप जा करके ये हमको रीडिंग दे देगा। तो ये मतलब होता है हमारा लीस्ट काउंट का, ठीक है। तो ये आप लोग को जो है वो समझ आना चाहिए, ठीक है। इसके बाद अगला आता है हमारे पास ऑप्टिकल theodolite. ऑप्टिकल theodolite क्या होता है? ऑप्टिकल theodolite में क्या होता है, हमारे पास माइक्रोमीटर अटैच होता है। क्या लगा हुआ होता है, माइक्रोमीटर। अब माइक्रोमीटर की खास बात क्या होती है कि इसका जो लीस्ट काउंट होता है वो और कम होता है 1 सेकंड तक, यानी कि ये 1 सेकंड तक आप लोग को एक्यूरेटली जो है एंगल को मेजर करके दे देता है। ये बहुत बड़ी बात है, दोनों में से यही क्वेश्चन बन जाएगा, वर्नियर theodolite और ऑप्टिकल theodolite में से कौन ज़्यादा एक्यूरेट होता है। तो सिंपल सी बात है, ऑप्टिकल ज़्यादा होता है। क्यों? क्योंकि ये सिर्फ 1 सेकंड तक एंगल को मेजर करके दे रहा, मतलब जो एंगल हमारा पहले हमने मेजर करा था अपना वर्नियर theodolite से, तो 12 डिग्री 30 मिनट 20 सेकेंड आया था, ये एंगल आया था। अब अगर आप इससे मेजर करते हो ऑप्टिकल वाले से, तो ये आप लोगों का प्लस वन सेकेंड तक की एक्यूरेसी और दे देगा। तो यानी कि आप लोगों का कितना हो जाएगा, 12 डिग्री 30 मिनट और 21 सेकंड तक। इतनी ज़्यादा एक्यूरेसी आप लोग की, मतलब और डीप जा करके, मतलब 20 सेकंड के अंदर और एक डिग्री एक सेकंड जो है आप लोग का और डीप जा करके वो एंगल को मेजर करके दे सकता है एज कंपेयर टू वर्नियर। ठीक है, तो ये आप लोग का होता है वर्नियर और वर्नियर और आप लोग का ऑप्टिकल theodolite. ठीक है, I hope आपको क्लियर होगा। क्वेश्चन क्या पूछेगा आपसे, आपसे पूछेगा वर्नियर theodolite का लीस्ट काउंट कितना होता है, ट्वेंटी सेकेंड होता है। आपसे पूछेगा ऑप्टिकल theodolite का लीस्ट काउंट कितना होता है, तो आपको बताना पड़ेगा सर वन सेकेंड होता है। ये सारे क्वेश्चंस आप लोगों से जो है वो पूछेगा एग्जाम में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं। देखिए मैंने आप लोगों को सारे पार्ट्स जो है वो बताने की कोशिश करी है theodolite की, और बाकी जितनी हमको जरूरत है वो सारे मैंने आप लोग को एक्सप्लेन करें। जैसे जैसे हमको जरूरत पड़ती जाएगी वैसे वैसे मैं आप लोग को जो है इसके और पार्ट्स भी जो है वो बताता जाऊंगा। theodolite किस लिए यूज होता है, तो horizontal angle as well as sir vertical angle को मेजर करने के लिए हमारा यूज किया जाता है। ठीक है, अब देखो ये जो मैंने आप लोग को डायग्राम दिखाया था, इससे पहले जो डायग्राम था वो थ्री डी डायग्राम था। अब आप थ्री डी डायग्राम तो अपनी नोटबुक में बना नहीं सकते, तो आप लोग लाइन डायग्राम अपनी नोटबुक में बना सकते हो इसको समझने के लिए। कैसे, देखो सबसे नीचे हमारे पास था सर ट्राइवेट, ट्राइवेट था, सबसे नीचे वाली प्लेट कौन सी थी, ट्राइवेट। तो ये जो हमारी प्लेट है इसको आप देख पा रहे होगे, ये ये हमारे पास कौन सी प्लेट है, ट्राइवेट प्लेट। अब ट्राइवेट प्लेट और जो उसके ऊपर थी ट्राइब्रेज, ये वाली कौन सी प्लेट है, ट्राइब्रेज, ये ट्राइब्रेज प्लेट है। तो ट्राइब्रेज प्लेट और जो ट्राइवेट है इन दोनों के बीच में क्या लगे हुए थे, फुट स्क्रू, यानी कि ये किससे कनेक्टेड है हमारी, फुट स्क्रू से। किससे कनेक्टेड है, फुट स्क्रू से। और कितने फुट स्क्रू होते हैं हमारे पास, तीन फुट स्क्रू होते हैं। सही है। तो यहाँ पे सबसे हमारे पहले जो थी, सबसे नीचे जो थी सर ट्राइवेट थी, ट्राइवेट के बीच में जो लगे हुए थे वो फुट स्क्रू, और उसके ऊपर कौन सी थी हमारे पास, ट्राइब्रेज। ट्राइब्रेज और ट्राइवेट के बीच में जो लगे हुए हैं वो फुट स्क्रू लगे हुए हैं। ऊपर वाली जो है हमारे पास जो ट्रायंगुलर प्लेट है वो कैसी है, ट्राइबेच है, और नीचे वाली जो ट्रायंगुलर प्लेट है वो ट्राइवेट है। पूछ लेगा आपसे, नाम से क्लियर, और ट्राई ट्राई मतलब ये दोनों ही आप लोग की ट्रायंगुलर है, तो ये आपको ध्यान रखना है। इतना आप लोग का क्लियर हुआ। इसके आगे देखो, इसके आगे हम लोग बात करें तो ये नीचे वाली असेंबली है हमारी, कौन कौन सी, ट्राइवेट, फुट स्क्रू और ट्राइब्रेज, इन तीनों को मिला के हम लोग बोलते हैं कि ये हमारे पास क्या होता है, ये हमारे पास होता है लेवलिंग हेड असेंबली। क्या बोलते हैं गाइज इसको, लेवलिंग हेड असेंबली। क्वेश्चन क्या पूछा गया एग्जाम में, क्वेश्चन पूछा गया कि इनमें से कौन सा लेवलिंग हेड असेंबली का पार्ट नहीं है। तो उसमें फुट स्क्रू भी था ऑप्शन में, उसमें ट्राइब्रेट भी था, उसमें ट्राइबेच भी था, और उसमें आप लोग का जो है बबल ट्यूब भी था, लेवल ट्यूब। कौन सा था आप लोग के पास, लेवल ट्यूब।
तो हमको क्या लगा, देखो लेवल ट्यूब या नाम से क्लियर और लेवल करने के काम आता है, और लेवलिंग हेड भी उसने पूछा, लेवलिंग हेड का पार्ट नहीं है, तो ये आंसर था इसका। आंसर कौन सा था ये, क्योंकि उसने पूछा था कौन सा नहीं है, तो कौन सा नहीं है, लेवलिंग ट्यूब नहीं है, लेवल ट्यूब नहीं है, ये तीनों पार्ट होते हैं। तो ऐसा क्वेश्चन कंफ्यूज करने के लिए एग्जाम में बनेगा, आपको ध्यान रखना, आपको कंफ्यूज नहीं होना है। क्लियर। चलिए जितना पॉसिबल हो पाता है इसमें मैं आप लोग के साथ डिस्कस करता हूँ, बाकी का पोर्शन जो है वो आप लोग को एप्लीकेशन पे देखने को मिल ही जाएगा, तो जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो पाएगा उतना मैं आप लोग के साथ क्लियर यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ, क्लियर कट बिल्कुल एकदम। अब हमारे पास ट्राइबेट, फुट स्क्रू, ट्राइब्रेज, उसके बाद ऊपर हमारे पास दो प्लेटें थी। ऊपर क्या थी, दो प्लेटें। दो प्लेटों में से आप देखोगे एक नीचे वाली लोअर प्लेट थी, एक उसके ऊपर थी अपर प्लेट, सैंडविच की तरह, जैसे सैंडविच होता है, ठीक है, वैसे ही। तो नीचे वाली, नीचे वाली प्लेट कौन सी होगी, लोअर, ऊपर वाली कौन सी होगी, अपर। तो जो नीचे वाली प्लेट होती है उसको हम लोग बोलते हैं लोअर प्लेट, और जो ऊपर वाली प्लेट होती है ये कौन सी होती है हमारे पास, अपर प्लेट। ये क्या होती है हमारे पास, अपर प्लेट। अब आपने क्या देखा था, आपने देखा था कि जो हमारे पास अपर प्लेट है इसके ऊपर एक एयर बबल लगा हुआ था, कुछ इस तरीके का लगा हुआ था, जिसको हमने क्या बोला था अपना लेवलिंग ट्यूब, जो किसके काम आती है, आगे हम लोग देखेंगे इसका यूज क्या होता है। वैसे तो ये हॉरिजॉन्टल प्लेट जो होती है उनको लेवल करने के काम आती है, इसलिए इसका नाम होता है आप लोग का लेवल ट्यूब, ठीक है। तो अब यहाँ पे अगर आप देखो लेवल ट्यूब, इस अपर प्लेट के ऊपर एक ए टाइप की स्ट्रक्चर बनी हुई थी, ए टाइप का फ्रेम बना हुआ था, इसको हमने क्या बोला था अपना ए फ्रेम। क्या बोला था हमने, ए फ्रेम। तो यहाँ पे आप लोग ध्यान रखना, यहाँ पे आप लोग क्या ध्यान रखोगे, यहाँ पे आप लोग ध्यान रखोगे कि ये फर्स्ट के बाद सेकंड आता है हॉरिजॉन्टल सर्किल असेंबली। जैसे आप लोग के पास लेवलिंग हेड असेंबली था उसके तीन पार्ट थे, वैसे ही हमारे पास जो हॉरिजॉन्टल सर्किल असेंबली है इसके भी कितने पार्ट होते हैं हमारे पास, तीन। कौन कौन से होते हैं, एक होता है हमारे पास लोअर प्लेट, दूसरा होता है हमारे पास अपर प्लेट, और तीसरा होता है हमारे पास लेवल ट्यूब। ये तीनों चीजें जो हैं हमारे पास होती हैं। क्लियर हुआ इतना? तो ये आपको ध्यान रखना। अब इसके बाद तीसरा आता है हमारे पास एलिडेड असेंबली। एलिडेड असेंबली का क्या मतलब है? एलिडेड असेंबली का मतलब है कि इसके बाद का पोर्शन जो हमारा बचा, कौन सा, एक तो सर हमारे पास वर्टिकल सर्किल है, मैंने कहा हाँ ठीक है वर्टिकल सर्किल है हमारे पास। एक क्या है सर हमारे पास टेलीस्कोप है, मैंने कहा टेलीस्कोप भी है, ठीक है। सर आपने एक और चीज़ बोली थी, या तो इस टेलीस्कोप के ऊपर या फिर इस सर्किल के ऊपर जो हमारे पास एक और जो है लेवलिंग ट्यूब लगी हुई होती, और उस लेवलिंग ट्यूब का नाम होता है बबल ट्यूब। क्या बोलते हैं उसको हम लोग, बबल ट्यूब, ठीक है। इस बबल ट्यूब को हम लोग और भी नाम से जानते हैं, एल्टीट्यूड बबल ट्यूब। क्या बोलते हैं इसको गाइज, एल्टीट्यूड बबल ट्यूब। तो जनाब याद रखना इंपॉर्टेंट है, एल्टीट्यूड बबल ट्यूब और लेवल ट्यूब। बार बार बोल रहा हूँ, कंफ्यूजन होगा आगे, इसलिए आप लोग को जो है वो ध्यान रखना है।
तो सर इसके कितने पार्ट हो गए हमारे? तो इसके भी देखो सर ए फ्रेम तो बीच में काउंट होता है, इसको नहीं कंसिडर करते। तो इसके भी तीन पार्ट कौन कौन से हैं? एक तो हो गया वर्टिकल सर्किल, दूसरा हो गया सर टेलीस्कोप, और तीसरा हो गया सर हमारे पास बबल ट्यूब। तो ये तीन चीज़ें जो हैं वो हमारे पास निकल के आती हैं, ठीक है। तो ये तीनों का आप लोग को ध्यान रखना। तो यहाँ पे तीन हमारे पास असेंबली निकल के आई हैं, कौन कौन सी? सबसे पहली आई है सर लेवलिंग हेड असेंबली, दूसरी आई है सर हॉरिजॉन्टल सर्किल असेंबली, और तीसरी आई है सर हमारे पास एलिडेड असेंबली। तीनों को हमने कहाँ से पढ़ा? अपना बॉटम से टॉप की तरफ हमने इसको स्टडी किया है। तो I hope आप लोग को जो है ये भी क्लियर हुआ होगा। कोई भी डाउट रहता है तो आपको ऑप्शन अवेलेबल है ही, आप फोटो खींच के उसका या वॉइस चैट या टेक्स्ट चैट कर सकते हो, या फिर और भी कोई दिक्कत आए तो eight zero double seven two eight three five three eight पर आप मुझसे डायरेक्टली जो है अपना पूछ लेना। कोई भी अगर आप लोग को दिक्कत आती है तो वन टू वन आप लोग का मेरा कनेक्शन हो जाएगा, ठीक है। तो theodolite की हम लोग बात करें तो सबसे पहले आती है सर लेवलिंग असेंबली, जो नीचे वाला पार्ट था हमारे पास ये वाला, इसको हमने क्या बोला था अपना लेवलिंग हेड असेंबली। तो इसमें क्या क्या चीज़ें थी? एक तो सर ट्राइवेट था, क्या था? ट्राइवेट। ट्राइवेट वो कौन सा वाला पोर्शन होता है जो हमारे पास सीधा ट्राईपोड के ऊपर टच होता है। ये इंस्ट्रूमेंट है तो इंस्ट्रूमेंट का वो हिस्सा जो सीधा ट्राईपोड के ऊपर टच होता है वो हमारे पास कौन सा होता है? ट्राइवेट होता है। फिर उसके बाद क्या होते हैं? फुट स्क्रू होते हैं। फुट स्क्रू के बाद उसके ऊपर क्या रखी हुई होती है? ट्राई ब्रेच रखा हुआ होता है। ट्राई ब्रेच भी ट्रायंगुलर प्लेट होती है। तो ये हमारे पास होता है आप लोग का लेवलिंग हेड असेंबली के तीन पार्ट। अच्छा, इसका काम क्या होता है वो भी देख लो। This is assembly will help to proper levelling in instrument of instrument. जो हमारे पास इंस्ट्रूमेंट, कौन सा इंस्ट्रूमेंट है सर? theodolite. तो theodolite का अगर हमको प्रॉपर तरीके से लेवलिंग करनी है तो उसकी लेवलिंग के लिए जो हमारा यूज होता है वो कौन सा होता है? लेवलिंग हेड असेंबली का यूज करा जाता है, लेवलिंग असेंबली का यूज करा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट, इसके बाद ये हो गया। अब ये हमारे पास आता है सेकंड वाला, ये वाला पोर्शन, ठीक है। इसकी अगर हम लोग बात करें तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं? हॉरिजॉन्टल सर्किल असेंबली। क्या बोलते हैं सर इसको? Horizontal circle assembly. इसमें क्या होता है सर? इसमें एक लोअर प्लेट होती है नीचे वाली, एक क्या होती है सर? अपर प्लेट होती है। ये लोअर प्लेट होती है और ये अपर प्लेट होती है। एक क्या होता है सर? लेबल ट्यूब या बबल ट्यूब। क्या लगा हुआ होता है इसमें? यहाँ पे हमारे पास लेबल ट्यूब लगा हुआ होता है या फिर हमारे पास ये बबल ट्यूब लगा हुआ होता है, बबल ट्यूब लगा हुआ होता है या फिर हमारे पास क्या होता है? लेबल ट्यूब लगा हुआ होता है। दो जगह देखने को मिलेगा, एक हॉरिजॉन्टल सर्किल पे और एक वर्टिकल सर्किल पे, ये आपको ध्यान रखना। उसको हम एल्टीट्यूड बबल ट्यूब भी बोलते हैं, ठीक है, ऊपर वाले को ध्यान रखना उसको, ठीक है। इसके बाद हम बात करें lower plate. Lower plate exam में पूछा गया क्वेश्चन है, लोअर प्लेट का और दूसरा नाम कौन सा होता है, तो इसको बोलते हैं स्केल प्लेट। क्या बोलते हैं गाइज इसको? Scale plate. जो लोअर प्लेट होती है इसको स्केल प्लेट के नाम से भी आप लोग को जाना जाता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे बात करें लोअर प्लेट, लोअर प्लेट जो होती है इस पे मेन स्केल मार्क होती है हमारे पास। मेन स्केल मार्क मतलब जो हमारे पास अगर सपोज ये हमारे पास क्या लोअर स्केल है, तो लोअर स्केल पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आप लोग के पास जीरो हो गया, जीरो के बाद आप लोगों को मतलब डिग्री में रीडिंग मेजर होंगी, जीरो हो गया, जीरो डिग्री हो गया, नाइन्टी डिग्री हो गया, वन एट्टी हो गया, टू सेवेंटी हो गया, फिर से थ्री सिक्सटी डिग्री हो गया। तो पूरा एकदम जो इस तरीके की मेन रीडिंग होगी हमारे पास, क्योंकि हमको तो एंगल को मेजर करना है ना, तो एंगल को अगर मेजर करना है तो क्या उसके लिए रीडिंग भी तो चाहिए होंगी ना। तो जो लोअर प्लेट होती है, जो नीचे वाली प्लेट थी, इस पर हमारे पास मेन स्केल होती है, जबकि जो हमारे पास अपर प्लेट होती है, जो हमारे पास अपर <coughs> सॉरी गाइज, जो हमारे पास अपर प्लेट होती है वो हमारे पास कैसी होती है, वर्नियर स्केल। उस पर कौन सी लगी हुई होती है, वर्नियर स्केल। ये आप लोग ध्यान रखना। और वर्नियर स्केल का लीस्ट काउंट आप लोग को मालूम है कितना होता है हमारे पास, ट्वेंटी सेकेंड का। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है ये दोनों चीज़ें आप लोग की जो है वो पूछी गई है कि ट्वेंटी सेकेंड का लीस्ट काउंट वर्नियर स्केल का होता है, कौन सी प्लेट पे ग्रेजुएटेड होती है, तो वर्नियर स्केल जो है वो हमारी अपर प्लेट पे क्या होती है, ग्रेजुएटेड होती है। जबकि जो मेन स्केल होती है वो किस पे होती है, तो वो लोअर प्लेट पे होती है, ठीक है। I hope आप लोग को इतना जो है वो क्लियर हो रहा होगा, ये चीज़ें जो है आप लोग को समझ आ रही होंगी। ये हमारे पास जो था वो लेवलिंग असेंबली था, ये हॉरिजॉन्टल सर्किल असेंबली था। अब हमारे पास ऊपर वाला पोर्शन बचता है, तो ये आप लोग जो है वो ध्यान रखना। और हाँ, एक और चीज़ ध्यान रखना यहाँ पे कि जो हमारे पास जो हमारे पास ये है, क्या बोलते हैं, वर्नियर स्केल है। वर्नियर स्केल खास बात क्या होती है, दोनों ही डायरेक्शन में क्या करती है, रीडिंग को मेजर करती है। जब आप उसको सर्किल को घुमाते हो, theodolite को घुमाओगे तो theodolite ऐसे है, तो वो तो ऐसे भी इधर की साइड की भी रीडिंग ले सकते हो आप, इधर की साइड का भी पॉइंट, इधर के भी पॉइंट भी देखना आपको और इधर भी पॉइंट देखना आपको, तो वो तो आप ऐसे भी घुमाओगे और ऐसे भी घुमाओगे, तो याद रखना दोनों ही डायरेक्शन में क्या करता है वो रीडिंग को मेजर करता है आपका वर्नियर। और वहीं पे आपसे पूछे मेन स्केल, तो मेन स्केल का जो लीस्ट काउंट होता है वो कितना होता है, ट्वेंटी मिनट, यानी कि ये आप लोग का ट्वेंटी मिनट तक के एंगल को क्या कर सकती है, मेजर कर सकती है। और लीस्ट काउंट का मतलब मैं आप लोग को ऑलरेडी बता ही चुका हूँ, ठीक है। तो ये आपने क्या है ध्यान रखना है यहाँ पे, ये आपको क्लियर हुआ, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट हम लोग चलते हैं। इसके बाद एक और हमारा बचता है जो कि ये, अच्छा ये आप देख लो, वैसे तो मैंने आपको बता ही दिया, जो मेन स्केल होती है आप लोग की वो आप लोग की डिग्री में और मिनट में ग्रेजुएटेड होती है। मतलब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो सपोज ये आप लोग के पास वन डिग्री है, तो अगली जो रीडिंग होगी वो कितनी होगी, वन डिग्री ट्वेंटी मिनट। क्यों? क्योंकि इसका लीस्ट काउंट कितना होता है मेन स्केल का, वो ट्वेंटी मिनट का होता है आप लोग का, तो ट्वेंटी मिनट का लीस्ट काउंट होता है। तो अगर ये वन डिग्री है तो अगली रीडिंग कितनी होगी, वन डिग्री ट्वेंटी मिनट, अगली कितनी होगी, वन डिग्री फोर्टी मिनट, उसके बाद अगली कितनी होगी आप लोग के पास, तो टू डिग्री होगी, फिर उसके बाद कितनी होगी, टू डिग्री ट्वेंटी मिनट होगी। फिर कौन सी होगी, टू डिग्री फोर्टी मिनट होगी। तो इस तरीके से आप लोगों का क्या है कि इनके बीच का जो गैप होता है वो ट्वेंटी मिनट होता है, क्योंकि इसका लीस्ट काउंट कितना होता है आप लोग का, वो ट्वेंटी मिनट होता है मेन स्केल का। तो मेन स्केल पे जो आपको देखने को मिलेंगी रीडिंग, वो किस में देखने को मिलेंगी, डिग्री और मिनट्स में देखने को मिलेंगी। और गैप बिटवीन टू रीडिंग्स, जो दो रीडिंग्स के बीच का गैप है वो कितना होता है हमारे पास, ट्वेंटी मिनट होता है। ये मैंने आपको बता दिया। वहीं पे बात करें वर्नियर प्लेट की, तो वर्नियर प्लेट पे जो ग्रेजुएशन होगा वो किस में देखने को मिलेगा, मिनट और सेकंड में। किस में देखने को मिलेगा, मिनट और सेकंड में। सपोज ये आपके पास कितना है, ये आपके पास जो है वो वन मिनट है, और इसका लीस्ट काउंट कितना होता है, तो इसका लीस्ट काउंट होता है सर ट्वेंटी सेकंड का। तो अगली रीडिंग कितनी होगी, वन मिनट ट्वेंटी सेकंड। अगली कितनी होगी, वन मिनट फोर्टी सेकंड। फिर अगली रीडिंग कितनी होगी, टू मिनट। अगली कितनी होगी, two minute, two minute twenty second. फिर अगली कितनी होगी, टू मिनट फोर्टी सेकेंड। तो ऐसे करके क्या है, इनके बीच में, इनके बीच में जो गैप होगा वो कितने का होगा आप लोगों का, ट्वेंटी सेकेंड का। ये ध्यान रखना। तो वर्नियर पे जो रीडिंग ग्रेजुएटेड होती है वो डिग्री और मिनट में होती है, और यहाँ पर जो आप लोग की जो सॉरी मेन पे जो होती है वो डिग्री और मिनट में होती है, और वर्नियर पे जो होती है वो मिनट और सेकेंड में होती है। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक। चलिए नेक्स्ट, अब हम बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर की, जो हमारे पास हॉरिजॉन्टल असेंबली का ही पार्ट है। सबसे पहले हमने क्या देखा था, नीचे लेवलिंग असेंबली देखी थी। लेवलिंग असेंबली के बाद जो आया हमारे पास हॉरिजॉन्टल असेंबली आया, ये वाला देखो, ये ये हम लोग डिस्कस कर रहे हैं अभी हॉरिजॉन्टल असेंबली को। ये हमारा कंप्लीट हो चुका है, इसको अभी हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। तो इसमें हम लोगों ने अपना लोअर प्लेट देख ली, अपर प्लेट देख ली, और जो लेवलिंग ट्यूब है वो हमने देख ली, ठीक है। ये हम लोगों ने अपना डिस्कस कर लिया, ये वाला पोर्शन जो है वो डिस्कस हो चुका है, ये वाला, ठीक है, ये हमारा डिस्कस हो चुका है। ये आपको ध्यान रखना, इसको हम लेवलिंग ट्यूब अपना बोलते हैं। ये हमारा हो गया। अभी ये जो चल रहा है हॉरिजॉन्टल सर्किल असेंबली हमारा चल रहा है, तो इस हॉरिजॉन्टल सर्किल असेंबली को आपको और हमें अभी और डिस्कस करना है। ये हॉरिजॉन्टल सर्किल असेंबली में जो ये लोअर प्लेट है और ये जो अपर प्लेट है, ये किस तरीके से अटैच होती हैं, क्योंकि अगर आप नोटिस करोगे, अगर आप नोटिस करोगे रियल डायग्राम में, जब आप देखोगे, कहाँ गया, यहाँ पे आप देखोगे तो इनमें कुछ और स्क्रू भी लगे हुए होते हैं जो हमारे पास, चलो इसी में देख लो, जो हमारे पास ये ट्यूब है, एक बात बताओ, ये आपस में भी तो किसी चीज़ से कनेक्ट होंगी ना। अभी तो आपको सिर्फ क्या है, ये सामने से नजर आ रही है, ये अपर प्लेट है और ये व्हाइट वाली लोअर प्लेट है, लेकिन ये अंदर की तरफ भी तो किसी एक दूसरी चीज़ से कनेक्ट होंगी ना, तो वो कैसे कनेक्ट होती हैं उसका सिस्टम हमको देखना है, यानी कि इसके अंदर का, इसके अंदर का ये प्लेट एक दूसरे से कैसे कनेक्ट है उसको हमको समझना है। तो देखो, उसको समझने के लिए यहाँ पे हम लोग एक सिस्टम बनाते हैं अपना कुछ इस तरीके से। ये हमने कोई सिस्टम बनाया हुआ है अपना, ये कुछ इस तरीके से, ठीक है।
और ये जो सिस्टम है ना, इसको हम बोलते हैं स्पेंडल। क्या बोलते हैं इसको? स्पेंडल। ध्यान रखना, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? स्पेंडल अपना बोलते हैं। क्लियर है? ये जो सिस्टम बना हुआ है इसको स्पेंडल बोलते हैं। अब इस स्पेंडल पे क्या है, ये जो स्पेंडल है, स्पेंडल पर आप समझना, दो प्लेटें हमारी हैं, दो प्लेटें हैं, एक कौन सी सर हमारे हॉरिजॉन्टल प्लेट और एक है वर्टिकल प्लेट। तो ये वाली जो प्लेट है, सॉरी, एक है हमारे पास लोअर प्लेट, एक है अपर प्लेट। तो ये वाली जो प्लेट है, ये वाली जो प्लेट है, ये ये नजर आ रही है सामने से हमको ऐसी नजर आएगी, इसका क्रॉस सेक्शन है, कट कर दिया हमने, क्रॉस सेक्शन देख रहे हैं उसका, तो ये क्या नजर आएगी हमको? लोअर प्लेट। और इसके ऊपर जो रखी हुई होगी वो कौन सी होगी? अपर प्लेट। ये कौन सी होगी? अपर प्लेट। और इसके ऊपर क्या होगा हमारे पास? ए फ्रेम। इसके ऊपर क्या होगा हमारे पास? ए फ्रेम। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट चीज़ है, समझ लो, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। ये समझ में आ गई तो समझ लो पूरा theodolite समझ में आ गया। देखो अब इसको समझो, ये स्पेंडल हमने बनाया है, स्पेंडल इसके अंदर रखा हुआ होता है, इस स्पेंडल के ऊपर रखी हुई होती है हमारे पास लोअर प्लेट, और उस लोअर प्लेट के ऊपर रखी हुई होती है हमारे पास अपर प्लेट। ठीक है, अब ये जो हमारे पास लोअर प्लेट है और जो अपर प्लेट है, ये एक स्क्रू के साथ जो होते हैं वो बंधे हुए होते हैं, दोनों एक, दोनों में एक स्क्रू लगा हुआ होता है, और उस स्क्रू का नाम होता है हमारे पास अपर क्लैंप स्क्रू। क्या होता है हमारे पास? अपर क्लैंप स्क्रू। और यहाँ पे ये जो स्पेंडल है, इस स्पेंडल में एक और स्क्रू लगा हुआ होता है जिसको हम बोलते हैं लोअर क्लैंप स्क्रू। क्या लगा हुआ होता है? लोअर क्लैंप स्क्रू। ठीक है, अब ये जो हमारे पास स्पेंडल है, ये जो हमारे पास स्पेंडल है, इस स्पेंडल का ये पोर्शन कौन सा हो गया? बाहर वाला। तो बाहर वाला पोर्शन हो गया तो इसको बोल दिया आउटर स्पेंडल। और ये इस स्पेंडल का अंदर वाला पोर्शन है तो इसलिए हमने इसको क्या बोल दिया? Inner spindle. Clear है? Inner spindle. अब हमको मालूम है कि जब हम लोग अपने theodolite को घुमाते हैं, जब हम लोग अपने theodolite को घुमाते हैं तो उसमें हॉरिजॉन्टल, सॉरी, जो लोअर प्लेट और अपर प्लेट ये हमारी घूमती, मतलब लोअर प्लेट तो ऑलमोस्ट फिक्स होती है, अपर प्लेट जो होती है हमारी वो घूमती है, तो ये घूमती है। लेकिन सोच के देखो आप, ये सोच के देखो कि ये हमारे पास क्या है, आप ऐसे समझो, अभी मेरे पास कुछ है नहीं, एक शादी का इनविटेशन कार्ड है, ठीक है, इसी को समझ लेते हैं, इसी से समझ लेते हैं। ये देखो हमने इसको फोल्ड कर दिया, अब फोल्ड कर दिया, अब देखो ये नीचे वाली कौन सी मेरे पास लोअर प्लेट है और ये अपर प्लेट है। अब मैंने क्या करा, इसके बीच से पास करके, इसके बीच से पास करके एक स्क्रू लगा दिया। अब अगर मैं उस स्क्रू को टाइट कर दूं, उस स्क्रू को टाइट कर दूं, तो टाइट करने के बाद क्या ये घूम पाएंगी? ये तो दोनों एक जगह फिक्स हो जाएंगे ना, क्या ये घूम पाएंगे? नहीं। तो ये हमारे पास क्या होता है, अपर क्लैंप स्क्रू होता है। तो अपर क्लैंप स्क्रू को ध्यान रखना, अगर अपर क्लैंप स्क्रू हम लोग टाइट कर देते हैं तो कोई सी भी प्लेट हमारी घूम नहीं पाती। लेकिन वहीं पे हम बात करें अपना lower clamp screw, lower clamp screw, तो लोअर क्लैंप स्क्रू को अगर मैं टाइट कर देता हूँ तो लोअर क्लैंप के साथ कौन सी प्लेट जुड़ी हुई है? लोअर प्लेट। देखो लोअर क्लैंप स्क्रू के साथ कौन सी प्लेट जुड़ी हुई है, लोअर प्लेट। अगर मैंने इसको खींच दिया तो इसको खींच दिया है तो इसको खींचने के बाद और इसको मैंने लूज कर दिया, इसको मैंने लूज कर दिया अपर क्लैंप स्क्रू को, और जो लोअर वाला इसको खींच दिया, टाइट कर दिया, तो टाइट कर दिया तो ये तो लोअर प्लेट किसके साथ जुड़ी हुई है, लोअर प्लेट जुड़ी हुई स्पेंडल के साथ, तो स्पेंडल के साथ जुड़ी हुई है और स्पेंडल को मैंने टाइट कर दिया तो अब लोअर प्लेट तो मेरी नहीं घूमेगी, लेकिन अपर प्लेट क्या मेरी घूम सकती है, अपर प्लेट क्या मेरी घूम सकती है। तो ध्यान रखना, अगर मैं इसको टाइट कर देता हूँ और इसको लूज रहने देता हूँ तो ये ऊपर वाली प्लेट तो घूम जाएगी, लेकिन ये नीचे वाली नहीं घूमेगी। क्यों? क्योंकि स्पेंडल मैंने फिक्स कर दिया और स्पेंडल के साथ ही जुड़ी हुई है मेरी लोअर प्लेट। ठीक है, इतना आपको समझ आया। अब देखो इसके साथ दो बार देख लेना वीडियो को अगर थोड़ा सा भी डाउट रहे आपको। इसके साथ देखो हमारा, अगर मैं इसको भी टाइट कर दूं और इसको भी टाइट कर दूं, अगर मैं दोनों को टाइट कर दूं तो दोनों को टाइट अगर कर देता हूं तो कोई सी भी प्लेट मेरी मूव नहीं करेगी, ना हॉरिजॉन्टल वाली मूव करेगी, ना, आ, ना लोअर प्लेट मूव करेगी और ना ही मेरी अपर प्लेट मूव करेगी। ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, तो यहाँ पे देखो हमारे पास क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि लोअर प्लेट जो होती है वो स्पेंडल के आउटर पोर्शन से कनेक्ट होती है या फिर इनर पोर्शन से कनेक्ट होती है। तो आपको ध्यान रखना है लोअर, लोअर प्लेट को अगर आप लिखोगे तो एल फोर क्या हो गया, लोअर हो गया, और ओ फोर क्या हो गया, आउटर। तो याद रखना जो लोअर प्लेट होती है वो स्पेंडल के आउटर पार्ट से कनेक्ट होती है। पहला क्वेश्चन जो आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा, बिल्कुल भी कंफ्यूजन नहीं, ट्रिक से बिल्कुल एकदम क्लियर हो गया। तो जो लोअर पार्ट होता है वो आउटर पार्ट से कनेक्ट होता है, ट्रिक मैंने आप लोगों को नोट्स में भी लिख के दे दी है। इसके बाद देखो lower plate is attached to the outer spindle, ये तो मैंने बता ही दिया, लोअर प्लेट जो होती है वो आउटर स्पेंडल से क्या होती है, कनेक्ट होती। लेकिन upper plate is attached to inner spindle, जो अपर प्लेट है ये वाली, ये जो अपर प्लेट है ये किससे कनेक्ट है, तो देखो जरा किससे कनेक्ट है, जो इनर स्पेंडल है उस इनर स्पेंडल से जुड़ी हुई है कि नहीं। तो बिल्कुल इस चीज़ को आपको समझना है कि जो इनर स्पेंडल है इस इनर स्पेंडल से जुड़ी हुई होती है अपर प्लेट, और जो आउटर पोर्शन है स्पेंडल का उससे जुड़ी हुई होती है लोअर प्लेट। दोनों ही क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं, पता नहीं कितनी बार क्वेश्चन पूछे गए हैं, मल्टीपल टाइम्स जो है क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा यार, मैंने इसको काफ़ी मेहनत से जो है समझाने की कोशिश कर रहा हूँ आपको। I hope आप लोग को ये चीज़ें जो हैं वो क्लियर हो रही हों। ठीक है, ये आप लोग को मेजर करना बहुत आ, समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि अगर आपको हॉरिजॉन्टल एंगल को मेजर करना है तो हॉरिजॉन्टल एंगल को मेजर करने के लिए आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, मेजरमेंट ऑफ हॉरिजॉन्टल एंगल में देखेंगे। वैसे इसको हम लोग टाइट कर देते हैं, इसको हम लोग टाइट कर देते हैं हॉरिजॉन्टल एंगल को मेजर करने के लिए। तो जब ये टाइट हो जाता है हमारा, तो इससे कौन सी प्लेट जुड़ी हुई है, लोअर प्लेट। तो लोअर प्लेट हमारी फिक्स हो जाती है और इसको हम लोग लूज़ कर देते हैं। तो जब लूज़ करते हैं तो जैसे जैसे हमारा इंस्ट्रूमेंट theodolite घूमता है ना, तो वैसे वैसे हमारी क्या होती है, अपर प्लेट भी घूमती है। और अपर प्लेट पे क्या ग्रेजुएटेड होता है आप लोग का, वर्नियर स्केल। क्या होती है, वर्नियर स्केल। और लोअर प्लेट पे कौन सी होती है, मेन स्केल। तो मेन स्केल फिक्स हो जाती है और वहाँ पे हमारे पास वर्नियर स्केल और मेन स्केल के बीच की हम लोग रीडिंग देख लेते हैं क्या है, और वही हमारे पास हॉरिजॉन्टल एंगल आ जाता है।
तो यहाँ पे मैंने ये दिखाने की कोशिश करी, अभी आपको समझ नहीं आएगा, बट थोड़ा सा फील करो इस चीज़ को, आगे मैं आप लोग को और ये एक्सप्लेन करने वाला हूँ तो शायद आप लोगों को जो है चीज़ें ज़्यादा समझ आए, ठीक है। इसको समझने की कोशिश करना। ये वाला पोर्शन फिक्स कर देते हैं, फिक्स कर दिया तो इससे जुड़ी हुई lower plate, lower plate fix हो गई। इसको लूज कर दिया, लूज कर दिया तो अपर प्लेट क्या होगी, घूमने लगेगी, क्योंकि इसको स्क्रू कर दिया ना, ढीला कर दिया, तो अपर वाली प्लेट क्या लगेगी, घूमने लग जाएगी। तो हॉरिजॉन्टल एंगल को हम मेजर कर लेंगे ऐसे करके, हॉरिजॉन्टल एंगल को इधर है तो इधर को ले जाएंगे, इधर है तो इधर को ले जाएंगे, इस तरीके से हम लोग इसको मेजर कर लेंगे। I hope आप लोग को जो है चीज़ें जो हैं वो क्लियर हो रही होंगी, क्योंकि अगर देखो आपने इसको देखा है रियल में, रियल में अगर theodolite को देखा है तब तो कोई दिक्कत ही नहीं है, तब तो आपको सब कुछ समझ आ रहा होगा। लेकिन जिसने नहीं देखा उसको ये समझाना यार बहुत एकदम अपने आप में ना एक चैलेंजिंग टास्क होता है। चलो आगे देखते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं अपना हॉरिजॉन्टल सर्किल असेंबली। तो हॉरिजॉन्टल सर्किल असेंबली के बारे में आप लोग को बता ही चुका हूँ। यहाँ पे देखो, when lower clamp is tighten, जब लोअर क्लैंप टाइट होता है, नीचे वाला जब वो टाइट होता है तो लोअर प्लेट क्या होती है, फिक्स। यही मैंने आपको बताया, जब आप नीचे वाले क्लैंप को, ये वाला जो था, इस क्लैंप को अगर आप टाइट कर दोगे तो ये वाली क्या हो जाएगी, फिक्स हो जाएगी। लोअर प्लेट जो इसके ऊपर लगी हुई थी वो क्या हो जाएगी, फिक्स हो जाएगी, ठीक है। अगला देखो, अगला पॉइंट क्या बोल रहा है, when both screw, when both screw are clamp tight, जब दोनों स्क्रू टाइट हो, there is no rotation of instrument and between the plate. अगर आपका लोअर वाला स्क्रू भी, जो आपका लोअर वाला था, जब ये आपका लोअर वाला स्क्रू भी और ये अपर वाला भी, अगर आप दोनों को टाइट कर देते हो तो यहाँ पे आपका इंस्ट्रूमेंट नहीं घूमेगा। यहाँ पे यही चीज लिखी हुई है, यहाँ पर no rotation of instrument, instrument का कोई रोटेशन नहीं होगा। एग्जाम में क्या पूछा गया, एग्जाम में पूछा गया if lower plate is, lower plate is clamp, यानी कि जो लोअर प्लेट का स्क्रू था वो हमने टाइट कर दिया, ये वाला, ये हमने टाइट कर दिया। उसके साथ ही एंड अपर प्लेट अनक्लैम्प, जो अपर प्लेट वाला था इसको अनक्लैम्प मतलब इसको लूज कर दिया है। We can measure the horizontal angle between two point, तो हम हॉरिजॉन्टल एंगल मेजर कर सकते हैं दो पॉइंट। अभी यही तो मैंने बताया था, नीचे वाले को टाइट कर दो, ऊपर वाले को क्या कर दो, ढीला कर दो, तो आपका जो इंस्ट्रूमेंट है वो ऐसे ऐसे घूम सकता है। अगर वो ऐसे घूम सकता है तो ऐसे हम कौन सा एंगल मेजर करते हैं भाई, स्टार्टिंग में बताया था कि नहीं, तो हॉरिजॉन्टल एंगल हम लोग मेजर करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट इसके बाद आता है if upper plate clamp is tight, अगर हम अपर वाले को टाइट कर दें, अब इसको हमने क्या कर दिया, टाइट कर दिया, सही है। And lower plate is unclamp, और लोअर वाले को क्या कर दें, अनक्लैम्प कर दें, यानी कि इसको हम क्या कर दें, लूज कर दें। अब इसको हम लोग लूज कर दें, ऊपर वाले को टाइट और नीचे वाले को लूज कर दें। Then there is, there will be no movement between the To scales but instrument can rotate. अब हमारा क्या है, स्केल नहीं घूमेंगी, मतलब इसको हमने क्या कर दिया टाइट, इसको हमने क्या कर दिया लूज, तो लूज कर दिया है तो हमारा क्या है कि यहाँ पे स्केल अब ये नहीं घूमेंगी, हमारी स्केल नहीं घूमेंगी, लेकिन इंस्ट्रूमेंट हमारा घूम सकता, क्योंकि हमने मेजर क्या करना है, एंगल अपर प्लेट से तो मेजर करना है, तो अपर प्लेट को हमने क्या कर दिया टाइट, इसको टाइट कर दिया, अब इसको टाइट कर दिया है और हमने इसको क्या कर दिया लूज, तो ये दोनों प्लेट तो फिक्स हो गई, ये दोनों प्लेट तो क्या हो गई, फिक्स हो गई। अब इसको लूज किया है ना तो इंस्ट्रूमेंट तो रोटेट कर सकता है बट प्लेट रोटेट नहीं करेंगी, हमारी प्लेट फिक्स हो चुकी है क्योंकि इसको टाइट कर दिया आपने। और अभी बताया था मैंने आपको कि अगर आप इसको टाइट कर देते हो, जो स्क्रू इनमें लगा हुआ है अगर इसको टाइट कर देते हो तो दोनों चिपक जाएंगे ना, अब ये घूमेंगी थोड़ी ना, जो स्पेंडल नीचे लगा हुआ है वो घूमेगा, वो क्या होगा हमारा घूमेगा। तो इसको अगर लूज कर देते हैं और इसको टाइट करते हैं तो रीडिंग कोई नहीं मेजर होगी, एंगल कोई मेजर नहीं होगा, बल्कि हमारा इंस्ट्रूमेंट क्या करेगा, रोटेट कर सकता है in horizontal plane. Horizontal plane मतलब ऐसे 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 हॉरिजॉन्टल प्लेन में, वर्टिकल प्लेन ऐसे ऐसे, ठीक है, ये आपको क्लियर होगा। नेक्स्ट, इसके बाद आता है हॉरिजॉन्टल सर्किल असेंबली में ही जो हमारे पास for minor rotation fine adjustment tangent screw is provided. ध्यान रखना, अब देखो इसको ऐसे समझो, अगर हमको मान लो एंगल मेजर करना और एंगल मेजर करना और हमें अपने उसको theodolite को बहुत हल्का सा रोटेट करना, अब हल्का सा रोटेट करना, अब हम रोटेट कर रहे थे हाथ से, वो ज़्यादा रोटेट हो गया, कभी इधर ज़्यादा हो गया, कभी उधर ज़्यादा हो गया, अब रोटेट करना था बहुत हल्का सा, तो उस बहुत हल्के से रोटेशन के लिए यानी कि स्लो मोशन के लिए, स्लो मोशन के लिए हमारे पास क्या लगे हुए होते हैं, टेंजेंट स्क्रू लगे हुए होते हैं। मैंने तुमको बोला था कि ऐसी और भी कुछ चीज़ें हैं डायग्राम में जो अभी मैंने आपको नहीं बताई हैं। तो यहाँ पे देखो बाबूजी, अब आप इसको, इसको देखो, ये, ये एक स्क्रू नज़र आ रहा है आपको, ठीक है, यहाँ पे और स्क्रू नजर आ रहे हैं, ये इनको हम लोग क्या बोलते हैं अपना टेंजेंट स्क्रू। तो ये टेंजेंट स्क्रू जो लगे हुए होते हैं किस लिए लगे होते हैं, ताकि जो इंस्ट्रूमेंट है हमारा उसका हम स्लो मोशन कर सकें, उसके इंस्ट्रूमेंट को अपना धीरे धीरे जो है उसको हम घुमा सकें, इसलिए हमारे पास लगा हुआ होता है हमारे पास टेंजेंट स्क्रू। क्लियर है। इसके बाद हम लोग बात करें, the size of theodolite is defined by lower graduated circle and generally size of theodolite varies eight to twenty five centimetre. फिर से एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन क्या कि जो हमारे पास theodolite होता है उसका साइज कैसे डिफाइन करते हैं। तो हमने देखा था कि हमारे पास एक लोअर प्लेट थी और उसके ऊपर एक अपर प्लेट बनी हुई थी। तो जो लोअर प्लेट होती है, इस लोअर प्लेट का दूसरा नाम क्या होता है सर, स्केल प्लेट, याद है, स्केल। और इस पर कौन सी रीडिंग होती है हमारे पास, लोअर प्लेट पे मेन स्केल होती है, अपर प्लेट पे वर्नियर स्केल होती है। कौन सी होती है, वर्नियर स्केल होती है, ठीक है। तो जो हमारे पास theodolite का साइज है वो हम कैसे पता करते हैं, तो जो लोअर प्लेट है उस लोअर प्लेट का जो डाया होगा, उस लोअर प्लेट का जो डायामीटर होगा वो कितना होता है, लगभग 18 से लेकर के 25 सेंटीमीटर तक होता है। तो इसका जो डाया होता है वही हमको डिफाइन करके देता है साइज ऑफ theodolite. तो साइज ऑफ theodolite ये मत सोच लेना कि उसकी हाइट को मेजर कर रहे हैं कितना ऊंचा है, साइज ऑफ theodolite में जो हमारे पास प्लेट होती है उसका हम लोग डाया मेजर करते हैं और इसी को हम लोग लोअर प्लेट बोलते हैं और लोअर प्लेट को हम लोग क्या बोलते हैं, अपना स्केल प्लेट भी बोलते हैं। I hope आपको जो है ये समझ आया होगा, समझाने की तो बहुत कोशिश करी है, I think आपको जो है ये क्लियर हुआ होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं अपना रीडिंग्स। इससे रीडिंग्स कैसे लेते हैं, तो ये क्वेश्चन हमारा नहीं पूछा जाता जनरली, जेई एग्जाम में तो रीडिंग नहीं पूछा जाएगा आपसे, इसको मैं स्किप कर रहा हूँ, ठीक है, इसको मैं नहीं बता रहा हूँ। बाकी जिसको अगर पढ़ना है तो अभी जो डिटेल बैच आएगा हमारा, उस डिटेल बैच में मैं आपको इसको भी बता दूंगा, ठीक है। अब इसके बाद आता है हमारे पास एलाइडेड असेंबली। तीन असेंबली थी, सबसे नीचे कौन सी थी, लेवलिंग असेंबली पहली वाली, दूसरी कौन सी थी, हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल सर्किल असेंबली, ठीक है, और थर्ड हमारे पास कौन सा होता है, alidade, alidade assembly. Alidade assembly कौन सी होती है सर, अपर वाली, जो सबसे ऊपर वाला होता है। तो एलाइडेड असेंबली के पार्ट देख लो, एलाइडेड असेंबली में क्या क्या लगा होता है, वर्टिकल सर्किल, मैंने कहा ठीक है सर वर्टिकल सर्किल लगा हुआ होता है। एक होता है सर टेलीस्कोप, मैंने कहा ठीक है सर टेलीस्कोप भी लगा हुआ होता है। एक होता है एल्टीट्यूड लेबल ट्यूब, ध्यान से देखो इसको, एल्टीट्यूड लेबल ट्यूब या बबल ट्यूब, जो या तो वर्टिकल सर्किल के ऊपर देखने को मिलेगी या फिर जो हमारे पास लेबल टेलीस्कोप है उसके ऊपर देखने को मिलेगी, ये आपको ध्यान रखना। और जो ए फ्रेम होता है हमारे पास, ए फ्रेम भी जो होता है वो इसी का पार्ट होता है, ध्यान रखना, ये शायद मैंने पीछे नहीं बताया था। जो ए फ्रेम होता है हमारे पास वो भी इसी का पार्ट होता है, क्लियर। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो जो theodolite है वो हमारा क्या होता है, लीस्ट काउंट रखता है अपना ट्वेंटी मिनट तक का, ठीक है। और जाते हो आप लोग किस में जाते हो, जो ऑप्टिकल वाला था, ऑप्टिकल theodolite था, उसमें आप लोग का होता है वन सेकेंड तक का आप लोग का होता है, ट्वेंटी सेकेंड तक का होता है, इतना एक्यूरेसी के साथ ही मेजर कर लेता। अब उसमें तो ये था कि हमारे पास जब हम हॉरिजॉन्टल सर्कल को, हॉरिजॉन्टल एंगल को मेजर कर रहे थे तो एक लोअर प्लेट थी, एक अपर प्लेट थी। अपर प्लेट पे कैसा था, वर्नियर स्केल था, कौन सा था, वर्नियर। जो लोअर प्लेट पे था उस पर कैसा था, मेन, मेन स्केल थी, लोअर पे मेन स्केल थी और अपर वाले पे वर्नियर स्केल थी। तो वहाँ पे हम लोगों को एंगल एक्यूरेटली मेजर हो रहा था। लेकिन अगर हम लोग बात करें यहाँ पर एली एलिडेड असेंबली की बात करें तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ हमारे पास एक ही सर्किल लगा हुआ होता है जिसको हम लोग बोलते हैं वर्टिकल सर्किल। तो अगर वर्टिकल सर्किल हमारे पास लगा हुआ है और उस पर भी रीडिंग कैसी है हमारे पास, मेन स्केल की, कैसी रीडिंग है, मेन स्केल की, तो फिर ये एंगल को कैसे मेजर करेगा, मिनट सेकंड में कैसे मेजर करेगा? अगर हमारे पास मेन स्केल की जो रीडिंग होती है वो सिर्फ डिग्री में होती है, तो अगर डिग्री में रीडिंग है मेन स्केल की, जो वर्टिकल सर्किल है हमारा, तो फिर ये मिनट और सेकंड में कैसे मेजर करेगा एंगल को? तो यहाँ पे एक क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, ध्यान रखना, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट चीज़ मैंने आपको बताई है। ये जो हमारे पास लगी हुई है ना ये टेलीस्कोप, ये जो टेलीस्कोप लगी हुई, इस टेलीस्कोप के साथ यहाँ पे इस तरीके से अटैच होती है हमारे पास क्या, वर्नियर स्केल। क्या अटैच होती है, वर्नियर स्केल। तो वर्टिकल के केस में जब वर्टिकल एंगल मेजर करते हैं तो जो वर्नियर स्केल होती है वो टेलीस्कोप से अटैच होती है। जो हमारे पास यहाँ पर थी ना अपर प्लेट जो थी, जो अपर प्लेट काम कर रही थी, वो हमारे पास टेलीस्कोप के साथ अटैच होती है वर्नियर स्केल। क्लियर है। अब अगर आपको एंगल मेजर करना तो वर्टिकल एंगल कैसे मेजर करोगे, ये टेलीस्कोप है तो ऐसे घुमाओगे, ऐसे एंगल को मेजर करोगे ऐसे। तो जब आप ऐसे एंगल को मेजर करोगे तो सपोज आपने ऊपर को इसको घुमाया, तो जब आपने इसको ऊपर को घुमाया तो आपका जो वर्नियर स्केल अटैच था, इससे जो वर्नियर स्केल अटैच था, अब वो वर्नियर स्केल भी तो आगे मूव कर जाएगा आपका। देखो वर्नियर स्केल भी तो आगे मूव कर जाएगा आपका। तो ये वर्नियर स्केल और फिर मेन स्केल दोनों आ गई हमारे पास। तो मेन स्केल और वर्नियर स्केल के बीच का एंगल मेजर कर लेंगे और जो एंगल देखने को मिलेगा वही क्या हो जाएगा हमारे पास, वर्टिकल एंगल यहाँ पे हो जाएगा। ठीक है, ये आपको फील करना पड़ेगा थोड़ा सा, यहाँ पे जो रीडिंग होगी वो हम लोग देख लेंगे। और याद रखना सबसे बड़ी चीज़, ये जो हमारे पास वर्टिकल सर्किल होता है इस पर रीडिंग 90, 0, 0 और 90, यानी कि इस तरीके से क्वाड्रेंटल बियरिंग में हमारे पास क्या होती है, इस पे रीडिंग्स जो है वो लगी हुई होती हैं। और जब हमारे पास जो टेलीस्कोप है वो टेलीस्कोप बिल्कुल पूरे तरीके से हॉरिजॉन्टल होता है, पूरे तरीके से क्या होता है, हॉरिजॉन्टल। तो जब पूरे तरीके से वो हॉरिजॉन्टल होता है तो ये जो हमारे पास लाइन होती है, ये हॉरिजॉन्टल लाइन हमारे पास, इसको हम बोलते हैं एक्चुअली में जब ये टेलीस्कोप पूरे तरीके से हॉरिजॉन्टल होगा तो इसको बोलते हैं line of collimation, line of collimation, या फिर हम इसको बोलते हैं लाइन ऑफ साइट। अभी ये क्या होती है पूरा इनके बारे में डिस्कशन होगा, ध्यान आपको एक लाइन में भी रह जाए ना डाउट तो मुझे कहना आप। अभी आप इसको बस देख लो, ये आपके पास सिंपल सी एक लाइन है। तो इस केस में जो हमारे पास ये एंगल होता है, ये जो एंगल होता है, जब टेलीस्कोप पूरा हॉरिजॉन्टल होती है हमारे पास, तो ये एंगल होता है जीरो। ये क्वेश्चन में पूछता है कि जब वर्टिकल सर्किल से जो अटैच टेलीस्कोप है जब पूरे तरीके से हॉरिजॉन्टल होती है तो उसमें जो एंगल होता है वो कितना शो करता है, तो वो एंगल जीरो शो करता है, ये आप ध्यान रखना। ठीक है, तो ये हमारे पास वर्टिकल सर्किल हो गया, ये मेन स्केल हो गया जो ट्वेंटी मिनट तक का लीस्ट काउंट रखती है, वर्नियर स्केल हो गया जो ट्वेंटी सेकेंड तक का लीस्ट काउंट हमारा रखती है। वर्नियर स्केल टेलीस्कोप से लगी हुई होती है, प्रॉपर तरीके से हॉरिजॉन्टल होती है तो जीरो डिग्री का एंगल मेजर करती है। ठीक है, चलिए एलाइडेड असेंबली देख लो, टेलीस्कोप इसमें लगी हुई होती है, mounted on the horizontal axis, horizontal axis पे लगी हुई होती है। और जब ये हॉरिजॉन्टल एक्सिस का ही दूसरा नाम होता है हमारा ट्रनॉइन एक्सिस। अब यहाँ से एक्सिस शुरू हो रही है तो आप इसको समझो, अब इसको ध्यान से समझना थोड़ा सा। It is the top most assembly which is included telescope. जो एलिडेड असेंबली होती है वो टॉप वाली असेंबली होती है, सबसे ऊपर वाली असेंबली होती है, जिसमें आपका ए लेटर की शेप का एक फ्रेम बना हुआ होता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, ए फ्रेम बोलते हैं। इतना आप लोग को आता है। अब देखो इसको ऐसे समझो, इसको ऐसे समझो, इसको ध्यान से देखना, ये देखो आप इसको देख रहे हो, इस सिस्टम को देख पा रहे हो, ये जो है ना मेरे पास पेन, ये पेन जो है वो है मेरे पास टेलीस्कोप। ये क्या है, टेलीस्कोप। और ये जो आप ग्रीन कलर की वायर देख पा रहे हो, ग्रीन कलर का जो धागा है इसको देख पा रहे हो, ये मेरे पास है हॉरिजॉन्टल एक्सिस। ये क्या मेरे पास हॉरिजॉन्टल एक्सिस। तो इस हॉरिजॉन्टल एक्सिस के अबाउट ही तो टेलीस्कोप मूव करती है, ये रोटेट करेगी ऐसा करके, ऊपर को देखेंगे नीचे को देखेंगे। तो ये हमारे पास है जो हमने धागा अभी तुम देख पा रहे हो, ये हॉरिजॉन्टल एक्सिस है। ध्यान से देख लो इसको, हॉरिजॉन्टल एक्सिस को। इसी हॉरिजॉन्टल एक्सिस को बोलते हैं टर्नोइन एक्सिस। क्या बोलते हैं इसको, टर्नोइन एक्सिस। तो हॉरिजॉन्टल एक्सिस और जो टेलीस्कोप की एक्सिस है, इन दोनों के बीच में एंगल 90 है कि नहीं? ये वाला एंगल, ये वाला एंगल देखो, ये वाला, ये वाला एंगल देखो, ये हमारे पास कौन सी है, ये हमारे पास है टेलीस्कोप की एक्सिस, टेलीस्कोप की एक्सिस, जिसको हम क्या बोलेंगे, लाइन ऑफ साइट। क्या बोलेंगे इसको, लाइन ऑफ साइट। और ऐसे देखो, ऐसे करके देखो, तो ऐसे करके ये कौन सी है हमारे पास, हॉरिजॉन्टल एक्सिस। तो ये कौन सी है हमारे पास, हॉरिजॉन्टल एक्सिस। ये हमारे पास कौन सी, हॉरिजॉन्टल एक्सिस। ऐसे ऐसे हॉरिजॉन्टल एक्सिस होगी हमारे पास, और आमने सामने जैसे तुम और मैं हैं तो इस तरीके से होगी हमारे पास लाइन ऑफ साइट। क्लियर है? तो ये हमारे पास जो हो गई, ये वाली जो हो गई हमारे पास लाइन ऑफ साइट, ये क्या हो गई है, लाइन ऑफ साइट। अभी मैं इनको डिस्कस करूंगा और एक बार, लाइन ऑफ साइट, ठीक है। और लाइन ऑफ साइट के बिल्कुल परपेंडिकुलर, बिल्कुल परपेंडिकुलर जो 90 डिग्री का एंगल बनाएगी, ये 90 डिग्री का एंगल बनाएगी, ये होगी हमारे पास हॉरिजॉन्टल एक्सिस और टर्नोइन एक्सिस। ये वाली जो ऐसे ऐसे थी वो तो होगी मेरे पास हॉरिजॉन्टल एक्सिस, और ऐसे ऐसे जो है वो होगी मेरे पास line of sight. Line of sight मतलब जैसे मैं टेलीस्कोप में देख रहा हूँ, तो ऐसे मैं टेलीस्कोप में देख रहा हूँ, that is line of sight. और ऐसे जो होगी उसके परपेंडिकुलर वो होगी मेरे पास टर्नोइन एक्सिस या हॉरिजॉन्टल एक्सिस, ठीक है। तो हॉरिजॉन्टल एक्सिस का ही दूसरा नाम निकल के आया आप लोग के पास टर्नोइन एक्सिस। कैसे याद रखोगे, हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल, तो हॉरिजॉन्टल में टी आ रहा है और एच भी आ रहा है, तो हॉरिजॉन्टल में आप लोग आता वर्टिकल में भी थोड़ा सा ध्यान रखना, पहले हॉरिजॉन्टल फिर वर्टिकल, ज़्यादा वैल्यू हॉरिजॉन्टल को फिर वर्टिकल को, ठीक है। तो हॉरिजॉन्टल वाला जो होता है वो टर्नोइन एक्सिस होता है आप लोग के पास, ठीक है। तो ये आपके पास हो गया। तो माउंटेड ऑन हॉरिजॉन्टल एक्सिस, जो टेलीस्कोप होती है वो किस में लगी हुई होती है, हॉरिजॉन्टल एक्सिस में लगी हुई होती है, जिसको टर्नोइन एक्सिस बोलते हैं। देखो ये टेलीस्कोप है, तो ये टेलीस्कोप किस में लगी हुई है, ये टेलीस्कोप देखो, ये पेन टेलीस्कोप है, किसमें लगा हुआ है, ऐसे ऐसे वाली हॉरिजॉन्टल एक्सिस है, तो इस हॉरिजॉन्टल एक्सिस में ही तो लगा हुआ है, इस हॉरिजॉन्टल एक्सिस में ही तो पेन लगा हुआ है, तो इस हॉरिजॉन्टल एक्सिस में पेन लगा हुआ है, तो यही बोल रहा है कि जो टेलीस्कोप लगी हुई होती है वो हॉरिजॉन्टल या टर्नोइन एक्सिस में लगी हुई होती है। For sighting telescope is rotated about horizontal axis. अगर हमको साइट को देखना है, अगर हमको देखना है अबाउट वर्टिकल प्लेन, इस पॉइंट को समझो बहुत अच्छे से। For sighting telescope is rotated about horizontal axis. अगर हमको वर्टिकल प्लेन में देखना है, पहले टॉप को देखना है फिर बॉटम को देखना है, तो टेलीस्कोप कैसे रोटेट करोगे, ऐसे ऐसे रोटेट करोगे। अगर टेलीस्कोप ऐसे रोटेट हो रही है तो कौन से प्लेन में रोटेट हो रही है, वर्टिकल प्लेन में रोटेट हो रही है, नहीं वर्टिकल प्लेन में। तो वर्टिकल प्लेन में अगर मेरी टेलीस्कोप ऐसे रोटेट हो रही है वर्टिकल प्लेन में, तो वर्टिकल प्लेन में तो हो रही है, लेकिन किसके अबाउट हो रही है, ऐसे वाली एक्सिस के। तो जो ऐसे एक्सिस थी, अगर मैं इसको इधर फिक्स कर दूं, इधर फिक्स कर दूं, देखो ये हॉरिजॉन्टल एक्सिस होगी धागा, और ये मेरे पास होगी जो टेलीस्कोप की एक्सिस है। तो टेलीस्कोप जो एक झूल रही है, घूम रही है, तो ये वर्टिकल प्लेन में घूम रही नहीं, वर्टिकल प्लेन में घूम रही, वर्टिकल प्लेन में घूम रही, लेकिन किसके अबाउट घूम रही है, हॉरिजॉन्टल एक्सिस के अबाउट। तो बस यही कह रहा हमसे कि अगर हमको साइट करना है, देखना है, तो टेलीस्कोप क्या होती है हमारी, रोटेट होती है हॉरिजॉन्टल एक्सिस के अबाउट इन वर्टिकल प्लेन, अगर हमको वर्टिकल एंगल को मेजर करना तब, ठीक है। आगे नेक्स्ट नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं अपना एलाइडेड असेंबली की। जैसा कि बताया कि वर्टिकल सर्किल जो होता है उस पर मेन स्केल होती है आप लोगों के पास, और जो वर्नियर स्केल होती है वो टेलीस्कोप के साथ अटैच होती है। इसके बाद होता है आपका altitude bubble. Altitude bubble vertical circle के ऊपर भी लगा हुआ होता है, कुछ टेलीस्कोप में भी लगा हुआ होता है, ये मैं आपको बता चुका हूँ। हॉरिजॉन्टल एक्सिस को क्या बोलते हैं, ट्रनोइन एक्सिस बोलते हैं। और हॉरिजॉन्टल एक्सिस के अबाउट क्या करती है आपका वर्टिकल प्लेन में जो टेलीस्कोप है वो रोटेट करती है, अभी बताया है। इसके बाद नेक्स्ट आता है आपके पास, देखो वर्टिकल एक्सिस। वर्टिकल एक्सिस का दूसरा नाम होता है एज्यूमिथ। क्या होता है, एज्यूमिथ, ठीक है। इसको याद कर लो, किसी को भी कुछ भी, जैसे वी से किसी का नाम हो सकता है, ए से उसकी गर्लफ्रेंड का नाम हो सकता है, ऐसे करके कुछ भी बना दो। वी ए जो वर्टिकल वाली होगी उसको क्या बोलेंगे हम लोग, एज्यूमिथ, ठीक है। ऐसे करके इसको आप लोग याद कर लेना। तो वर्टिकल और एज्यूमिथ, वर्टिकल को ही हम लोग क्या बोलते हैं अपना, एज्यूमिथ बोलते हैं। ओ my God guys, light जा चुकी है। बाकी की क्लास आपको जो है वो दूसरे सेशन में देखने को मिलेगी। ये आप लोग का मैं इतना ही रख रहा हूँ इसको, ठीक है, इतना ही रहने देते हैं इसको। थोड़ा सा पोर्शन रह गया है, थोड़ा सा क्या अभी तो बहुत कुछ रह गया है वैसे, theodolite का एरर वगैरह रह गया, सेटअप रह गया, टेम्परेरी परमानेंट, और जो एक्सिस वगैरह है इनका पूरा एक्सप्लेनेशन अभी रह गया है। तो वो सब आप लोग को जो है एप्लीकेशन में देखने को मिल जाएगा। ये आप लोगों को मैंने फ्री में कंटेंट इतना प्रोवाइड करा दिया, बहुत मेहनत से आप लोग को पढ़ाया है। जितने भी कोर्स चल रहे हैं, चाहे one liner plus concept course हो, चाहे एस एस सी जे ई वाला बैच हो, या कोई सा भी हमारा बैच हो, सभी में बहुत मेहनत करके सारे सब्जेक्ट्स को एक्सप्लेन किया बहुत डिटेल में। इतनी नॉमिनल फ़ी में मुझे नहीं लगता कि कोई आपको इतना बेहतरीन कंटेंट प्रोवाइड करा देगा। जाओ VIP civil guru के एप्लीकेशन को डाउनलोड करो, चेक करो, मेहनत अच्छी लगे तो पढ़ो और एग्जाम निकालो। बस यही आप लोगों से जो है वो विनती रहेगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thank you so much for watching this video.
तो दोस्तों एक इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट है आप लोग के लिए। अगर आप सिविल इंजीनियरिंग के सभी सब्जेक्ट मेरे साथ जुड़ करके कंप्लीट करना चाहते हो तो हमारा कोर्स चल रहा है सिविल इंजीनियरिंग का one liner plus concept course, जिसमें मैंने आप लोगों को सोइल मैकेनिक्स की तरह सभी सब्जेक्ट्स कंप्लीट किए हुए हैं डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ, जो एग्जाम में पॉइंट्स पूछे जाते हैं वो मेनली मैंने आप लोग के लिए फोकस किए हैं। यहाँ पे बेसिक टू एडवांस डिस्कस किया है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किए हैं। और इस सभी एग्जाम के लिए आपका कोई भी ऑल इंडिया एजीई एग्जाम हो उसमें आप इस कंटेंट को कंप्लीट करके बैठ सकते हो, डेफिनेटली आपको यहाँ पे सक्सेस मिलेगी। और आपको मालूम ही है कंटेंट ही है हमारी पहचान। बाकी मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया अपने एप्लीकेशन का, VIP civil guru का कॉन्टैक्ट नंबर ये है, आप यहाँ पे कॉन्टैक्ट करके हमसे कोई भी इन्फॉर्मेशन लेना चाहें तो ले सकते हैं कोर्स के रिगार्डिंग अगर कोई क्वेरीज हैं तो। साथ में सिविल इंजीनियरिंग की बर्निंग प्रॉब्लम होती है कि हमें जो क्वेश्चंस हैं वो सब्जेक्ट वाइज तो मिल जाते हैं लेकिन चैप्टर वाइज क्वेश्चंस नहीं मिलते, तो उसी प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करते हुए सुदर्शन बैच हमने लॉन्च किया है जिसमें पच्चीस हज़ार हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस अपने डिस्कस कर रहे हैं जो कि अलग अलग एग्जामिनेशंस के हैं। और इसकी जो कोर्स की वैलिडिटी है वो 2.5 ईयर के लिए है। और यहाँ पर ये जो कोर्स आपको मिल रहा है 2.5 ईयर के लिए वो वन रुपी पर डे में क्वेश्चन प्रैक्टिस करने को आपको यहाँ पे मिल रहा है। तो ढाई साल के लिए कोर्स है, एक रुपये पर डे में यहाँ पर आप लोगों को क्वेश्चन प्रैक्टिस करने को मिल रहा है। तो अभी इस कोर्स का प्राइस बहुत कम चल रहा है, seven hundred ninety nine rupees only है। तो यहाँ पर एक रुपये से भी कम में आप लोग को ये मिल जा रहा है। बाकी गुप्ता एंड गुप्ता बुक का अगर कंप्लीट वीडियो पीडीएफ सॉल्यूशन चाहिए तो वो भी आप लोग को एप्लीकेशन पे मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाउनलोड कर लीजिए। कोई क्वेरीज हो कोर्स से रिलेटेड, कोई दिक्कत आ रही हो आपको ज्वाइन करने में तो यहाँ पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए VIP civil guru को और करें अपने all India JEE and AE exams का सपना साकार। Download the app now.